दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं भारत के टॉप दस हिल स्टेशन के बारे में जहां जाना हर किसी का सपना होता है हिल स्टेशन का नाम सुनते ही दिमाग में आता है वहां का मौसम, सुन्दर्ता, मनुरंजन और खाना यही कारण है कि कई लोग हर साल अलग-अलग हिल स्टेशन पर जाना पसंद करते हैं खास कर गर्मियों के मौसम में जब हिल स्टेशन किसी स्वर्ग से कम नहीं होते वैसे तो भारत के हरे एक शहर के पास कोई ना कोई हिल स्टेशन है पर आज हम ऐसे आपको दस हिल स्टेशन्स के बारे में वताएंगे ताकि आपको इस साल अपनी पसंदीदा जगह चुनने में ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े 10. मनसूरी तो चलिए शुरू करते हैं मनसूरी से मसूरी उत्राखंड राचे के देहरादून से 35 किलोमेटर की दूरी पर है इस हिल स्टेशन से शिवालिक परवतमाला और दून घाटियों का नजारा देखते ही बनता है इस जगह का नाम मनसूर नाम की ज़ड़ी से लिया गया है जो इस शेत्र में बहुत अधिक पाई जाती है धर्मियों में यहां कमवसम सुहावना रहता है और सर्दियों में यह बरफबारी का मज़ा भी लिया जा सकता है अगर आप भी यहां जाने की सोच रहे हैं तो यहां के कैम्टी फॉल, लाल टिबबा, ज्वाला देवी मंदर और ज़री पानी ज़रने को जरूर देखें 9. अल्मोडा अल्मोडा को भारत का स्विजलेंग भी कहा जाता है यहां के बर्फ के पहाड, रूई जैसी सफेद बर्फ, हरी भरी घास, सुन्दर ज़रने और यहां से सुन्दर द्रिश्य इस हिल स्टेशन की सुन्दरता में चार चांद लगाते हैं यहां पहुँचकर आप अपनी थखान को पल भर में ही भूल जाएंगे यहां का नैना देवी मंदिर, ब्राइट एवं कॉर्मर, चितई मंदिर, कटार मल मंदिर, बीन रस और कोसी देखने के योग्ये हैं अगर आप ट्रेकिंग के शौकीन हैं तो भी अलमोडा आप के लिए उप्युक्त है माउंट आबू राजस्थान का इकलोता हिल स्टेशन है जहां राजस्थान में इतनी गर्मी पढ़ती है वहीं माउंट आबू में तापमान कम रहता है आज ही नहीं बलकि कई सालों पहले जब राजस्थान के राजा महराजा गर्मी से बेहाल हो जाते थे तो राहत पाने के लिए वो भी माउंट आबू ही आया करते थे पहाडों से घिरा हुआ यह हिल स्टेशन सुंदर के लाकृतियों वाले मंदिरों से भरा है यह जगह केवल हिंदू की ही नहीं बलकि जैन धर्म के लोगों के लिए भी बेहत महत्व पूरुन है राजस्थान की राजसी संस्कृतिक की जहलग भी इस थान पर साफ देखने को मिलती है पश्यम बंगाल के सिली गुड़ी से 80 किलोमीटर दूर के हिल स्टेशन किसी जल्लत से कम नहीं है दार्जलिंग की संदर्था का जादू ही है जिसके कारण यहां हर मौसम में लोगों की भीड रहती है यह एक ऐसी जगा है जहां आपको भी अपने जीवन में कम से कम एक बार जरूर जाना चाहिए यहां की संदर्था ही नहीं बल्कि यहां उगने वाली चाहे भी पूरे संसार में प्रसिद्ध है यह हिल स्टेशन को अंग्रेजों के समय में ही विक्सित हो गया था अगर आप यहां जा रहे हैं तो यहां की टॉई ट्रेन की यात्रा करना ना भूले केरल राज्ये का यह हिल स्टेशन भारत के ही नहीं बल्कि विदेशों में भी प्रसिद्ध है यह हिल स्टेशन अंग्रेजों के समय से ही प्रसिद्ध है अंग्रेजों के समय में यह उनका ग्रिश्म कालीन रिजोट हुआ करता था मुनार शब्द असल में एक मल्यानम शब्द है इसका मतलब होता है दीन नद्यों का संगव मुनार में मधुर पुजहा, नला थन्य और कुंडाली नदियां एक ही जगा पर मिलती है मुनार अपने भेतरीन मौसम के साथ साथ यहां दूर दूर तक फैले चाई के बागान चोटी छोटी नदिया और जहरने के लिए भी प्रसिद है हमारी लिस्ट में पांच विस्थान पर है मनाली रिश्वी मनु का घर माने जाने वाला मनाली किसी पहचान का महताज नहीं है मनाली को इसकी संदर्दा के साथ साथ इसके हिंदूआ के लिए धार्मिक महत्व के लिए भी जाना जाता है मनाली तक महुचना बहुत ही असान है और यहाँ आपको अपने मनोरंजन के लिए वो सब कुछ मिल जाएगा जैसे रिवर राफ्टिंग, पेरा ग्लाइडिंग, ट्रेकिंग, हाइकिंग, आदी यहाँ कई ऐसे स्थान है जहाँ आपको जरूर जाना चाहिए जैसे है डिब्मा मंदिर, विशिष्ट कुंड, मनीगरन, रोतांग पास, सोलंग नाला इसलिए जब भी यहाँ जाएं अतरिक्त समय निकाल कर जाएं चार उटी तमिलाडू उटी शहर उधग मंडलम के नाम से भी जाना जाता है जो तमिलाडू ही नहीं, बल्कि करनाटक राज्य की सीमा से भी सटा हुआ है इस हिल स्टेशन पर पहुँचने के लिए आप वायूयान, प्रेन या बस किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं इसके साथ ही यहाँ चलने वाली टॉय ट्रेन भी आपको जरूर भाईगी दक्षिन भारत के अन्न स्थानों की तुल्ला में यहां का मौसम हमेशा ठंडा और खुशनवा रहता है इसलिए गर्म कपड़े साथ ले कर जाएं डोड़ा बेटा चोटी, बाटनिकल गार्डन, ऊटी जी, काल हटी जल प्रपात, कोटा गिरी हिल यहां के दर्शनी इस्थानों में से है क्लीन मैनी ताल उत्राघंड मैनी ताल को जाना जाता है अपनी जीलों के लिए यह जिका पूरी तरह से जीलों से घिरी हुई है उत्राघंड का यह हिल स्टेशन परियटकों का पसंदीदा स्थान है आपको चाहे अपने दोस्तों के साथ दूनना हो या परिवार के साथ कुछ अच्छा समय बिताना हो हर तरह से यह स्थान आपके लिए पॉफेक्ट है गर्मों में नैनिताल की खुबसूरती और धंडा मौसम सेलानियों को अपनी तरफ खींज लाते हैं और सर्दियों में बरफबारी और विंटर स्पोर्ट्स इसे और भी आकशक बना देते हैं यह किसंदर्ता ही काफी है किसी को भी पागल करने के लिए दो शिमला हिमाचल प्रदेश दूसरे स्थान पर है शिमला हिमाचल प्रदेश के इस छोड़े हिल स्टेशन को पहाडों की रानी के नाम से भी जाना जाता है यह अंग्रेजों की ग्रीश मिकाली में राजदानी थी यहां की संदर्ता को शब्दों में बताना बहुत ही मुश्किल है यह एक ऐसी जगा है जहां की हर चीज अनोखी है फिर वो चाहे यहां का मॉल रोड हो या जहां कूम अंडे मशुबरा हो या कुफरी शिमला की हरे एक जगह में आपको प्रिटिश समय की धलत देखने को मिलती है सर्दियों के समय में यहां जम कर बर्फ गिरती है और साल के अन्य महीनों में यहां का मौसम ठंडा रहता है एक श्री नगर कश्मीर किसी शायर में कश्मीर के बारे में कहा था कि अगर इस धर्टी पर कहीं स्वर्ग है तो वो यहीं है यह जगह है ही इतनी खुबसूरत कि इसे देख कर किसी के भी मुँ से यह निकले यह एक ऐसा शहर है जिसमें कोई कमी नहीं है सुन्दर जीले, धार्मिक्स्थान, चारों और हरी भरी जमीन हाउस बोर्ट इस धान को हर तरह से संपन बनाते है इस धान की सुन्दरता को देखने का सपना मेरी तरह कई लोगों ने देखा होगा पर पिछले कई सालों से यहां फैले आतंवात के कारण यहां कम लोग ही पहुँच पाते हैं उम्मीद है कि आने वाले सालों में यहां शांती पूर्ण माहौल हो ताकि हम यहां जाने का अपना सपना पूरा करते हैं